कहानी की शुरुवात में हम एक लड़की क्लोई को देखते हैं, जिसको बैंक की तरफ से एक नोटिस मिलता है, क्योंकि उन्होंने अपने घर का लोन नहीं बरा था, यानि कि जो पैसे इन्होंने घर बनाने के लिए बैंक से लिए थे, वो वापिस नहीं किये थे, इसलिए ब कॉलेज की फीज जमा करवाने तक कि उसके पास पैसे नहीं थे, वो बैंक में कॉल करके बात करने की कोशिश करती है, मगर कोई भी बात सुनने को तयार नहीं था, अब क्लोई अपने भाई को कॉल करती है, और खुद से मिलने का कहती है, दूसरी तरफ हमें क्लोई का भाई अपने बेहन को सारी बात बताता है, कहता है मैं बहुत बड़ी मुश्किल से निकल कर बाहिर आया हूँ, क्लोई अपने भाई के जखमों को ठीक करती है, और पूछती है कि आखिर ये सब कुछ कैसे हुआ, वो बताता है, तुम्हारे दोस्त रॉस की मौत हो गई है, हम दोनों एक दुकान में चोरी करने गए थी, क्लोई ये बात सुनकर एकदम से हहरान हो गई थी, कहती है, वाट रॉस क्या मर गया है, वो उसका भाई कहता है, मेरे लिए कुछ पी आसान नहीं था, मैं बहुत बड़ी मुश्किल में फस चुका हूँ, क्लोई का भाई उससे कहता है, मुझे यकीन है, तुम सब दी कर लोगी, वो कहती है, मुझे सोचने दो, गाड़ी कहाँ पर है, जिस पर रॉस और तुम चोरी करने गए थी, उसका भाई कहता है, मेरे उस गाड़ी को जला दिया है, मुझे सिर्फ एक चीज़ बचा सकती है, और वो है रॉस का मोबाई, उ क्या होगा, वो तुमें पकड़ कर ले जाएंगे, अब मुझे को सोचने दो, ग्लोई उस फोन को ढूरने का प्लैन मनाती है, जो अब मुर्दा खाने में था, क्योंकि पुलिस ने क्राइम सीन सी लिए हुए सबूतों को मुर्दा खाने में पिजवा दिया था, ग्लोई ज अब तभी क्लोई के भाई को एक लेड़ी आदाती है, जिससे वो पहले नशा लिया करता था, जो एक लेनिक में काम करती थी, वो उससे एक ट्रॉक लेते हैं, एक ऐसा नशा जिसको लेते ही, जिसम ठंडा पर जाता है, और दिल की धड़कन भी आइस्ता आइस्ता चलने ल और फिर में बहाँ से सारे सबूत लेकर आराम से घर वापिस आ जाऊंगी, ये सब कुछ क्लोई अपने भाई को बचाने के लिए कर रही थी, अब वो खुद को इंजेक्शन लगाती है, जिसके बाद उसकी आख मुरता खाने में खुलती है, अब तक जो इनोंने सोचा था बिलकुल वैसे ही हो रहा था, अब जो वो होश में आती है तो देखती है, उसके जिस्म पर सिर्फ सुफेद रंगी एक चादर थी, और पाऊंपर एक नाम का टैथ लगा हुआ था, लोई अभी भी उस नशे की असर में थी, उतको संभाल नहीं पा रही थी, वो देखती है उसरा मुर्दा खाने में और भी लाशा को लाया गया था, वो दर्वासे से जांकर जब देखती है, तो एक आदमी था, जो चल कर उसकी तरफी आ रहा था, यह यहाँ पर डॉक्टर था, जो लाशों का मेडिकल चेक अप किया करता था, जिसका नाम कॉरनर था, और यहाँ और वो बहुत से खलक काम भी क्या करता था, कॉरनर अब उसकी कमरे में आ जाता है, जिदर क्लोई थी, वो डरकर दुबारा से अपने बेट पर लेट जाती है, और मुपर चादिर को ले लिया था, क्लोई काफी ज़दा डरी होई थी, उसे यह डर था कि कई वो पकड़ी न और रूम से ही बाहर के दिर्वाजे को खोल देता है, वहाँ पर एक आदमी था, जो कॉरनर से मिलने आया था, वो आते ही कहता है कि तो वही इस मुर्दा खाने में डर नहीं लगता, तो मकेने कैसे रह लेते हो, और कहता है मुझे एक लिवर जिकर चाहिए, ग्लोई भी ये कि एक लिवर को निकाल लिया था, मगर वो अभी भी जिन्दा था, ये देखकर क्लोई काफी हरान थी, अब वो रॉस से कहती है, फिकर नहीं करो, मैं तुम्हें यहाँ से निकाल कर ले जाओंगी, बस शोर मत करना, कि हमारा यहाँ पर किसी को पता चले, दूसरे कमरे में को चीर फार करके उसके अंद्रोने हिससे निकाल रहा था, उस गटर की आवास बहुत देश थी, क्लोई सबाग का फाइदा उठाती है, और चापिया लेकर वहाँ से बाग गई थी, अब वो रॉस को साथ लेकर में गेट तक आ गई थी, उदर कॉरिनर जिब अपने काम से मैं जानता हूँ, मैं नहीं बचूँगा, तुम यहां से अकेली चली जाओ, तब ही उदर कॉरिनर आजाता है, उसने जहरीनी गैस से दोनों को बेहोश कर दिया था, अब जब तो बारा सी क्लोई को होश आता है, तो वो बेट पर खुद को बनता हुआ पाती है, और साथ ही रॉस भी था, जो अभी भी बेहोश होता है, यहां पर कॉरिनर भी था, लोई उससे कहती है, प्लीज हम यहां से जाने दो, वो कहता है, लड़की तुमने क्या सोचा था, तुम यहां पर आओगी, अपने इस दोस को बचा कर ले चाओगी, ऐसा नहीं हो सकता, तुम लोग चोरिया करते हो, लोगों को तंग करना, तुम्हारे लिए आम बात है, तुम अभी तो जिन्दा मेरे किसी काम की नहीं, मगर हां, मरने के बाद लाकों की हो जाओगी, मैं तुम्हारे जिसम के सारे हिस्सों को बेच दूँगा, जिसके बदले मुझे बहुत से पैसे और एक शौपर में रखकर, साथ ही पड़े कुलर में रख देता है, ये सब कुछ अपनी आंगों के सामने देखकर, फ्लोई का दिल खबरा गया था, कॉरनर के जाने के बाद, वो खुत को खोलने की कोशिश करती है, वहाँ पर पड़े हुए कटर से, उसने अपने हाथों क बेर्स को खोल लिया था, कटर की आवास बहुत तेज थी, जो कॉरनर तक भी पहुँच आती है, अग जब जल्दी से वो देखने आता है, तो उदर क्लोई नहीं थी, वो वही पर छुप गई थी, वो इक चाकू को लेकर क्लोई को यहाँ बाद ढूनने लगता है, उदर क् क्लोई वही पर छुप जाती है, कॉरनर को उस बॉक्स से रॉस का फोन मिल जाता है, तब भी उसके सामने क्लोई आ गई थी, जो कॉरनर के सामने गन करके कहती है, कि ये फोन मुझे देदो, जिस पर वो कहता है, ये गन असली नहीं है, इससे मुझे मढ़ डराओ, हम कभी भ कोई उसकी आग पर गोली का निशाना लगाती है, जो प्लास्टिक की थी, जिसके बाद वो वहाँ से भाग गई थी, उदर कॉरनर भी उसके पीछे था, कॉरनर अब रॉस की नाश के पास जाता है, और उसके फोन को चेहरे के आगे करता है, जिससे रॉस के मुबाइल का ल मैंने सारी वीडियो देख लिया, अब तुम्हारे भाई को भी कोई नहीं बचा सकता, ये सुनकर क्लोई कोरनर की आफिस में चाती है, और वहाँ से अपने भाई को कॉल करती है, और कहती है कि शायद में यहाँ से जिन्दा ना निकल पाऊं, पर तुम अपना ख्याल रखन था, क्लोई उससे अपनी जान चुड़वाने की कुशिश करती है, वो वही पर पड़े हुए रॉस के लिवर को उठाकर एक कमरे में फैट देती है, डॉक जब उसके पीछे जाता है, तो क्लोई ने उस दरवासे को बंद कर दिया था, और कैमरा की मदद से वो स्क्रीन पर ये भी देखती है, कि उसका भाई एक पुलिस ऑफिसर के साथ उसे बचाने आया है, अब वो जल्दी से जाकर में गेट को खोलती है, और ऑफिसर को कॉरिनर के बारे में बताती है, वो कहता है, मैं जानता था, मुझे पहले ही साथ में पर शक्ता है, इतना कहकर वो क्लोई और उसके भाई को मारने लगता है, क्योंकि ऑफिसर भी कॉरिनर के साथ मिला हुआ था, यहाँ पर अब क्लोई वो ही नकली गन दिखा कर पुलिस ऑफिसर को डराती है, तब ही माइक से कॉरिनर की आवाज आई थी, जो पुलिस ऑफिसर को बता रहा था, कि ये गन नकली है, पर तुम इन दोनों को कुछ मत करना, मुझे ये बिलकुल जिन्दा चाहिए, तब ही क्लोई और उसका भाई पीछे की दिर्वाजे से भाग गए थी, पुलिस ऑफिसर नी, इनके पीछे कॉरिनर के डॉक को भी लगा दिया था, क्लोई और उसका भाई बेस्मेंट में आकर बोल कर दिया था, कॉरिनर कहता है, अभी तुम्हारा काम नहीं हुआ, मुझे एक हैंटा लगेगा, तब ही वो आदमी वहापर पुलिस की गारी को देखता है, वो समझ चुका था, कि इस काम में कॉरिनर का साथ पुलिस भी दे रही है, मगर अचानक से पीछे से आकर पुल क्लोई और उसके भाई पर डाल देंगे, अब यहाँ पर क्लोई और उसका भाई उसका भाई उसाथमी को उठाकर दुबारा बेस्मेंट में ले गए थी, जो मरा नहीं था, बलके बेहोश हुआ था, जहां पर जाते हुए, कैमरे से कॉरिनर ने इन्हें देख लिया था, य यहाँ पर क्लोई का भाई उसाथमी से कहता है, जो अभी भी जिन्दा था, कि मैं तुम्हारी जान बचाऊंगा, जिसके बतले तो मैं मुझे पैसे देने होंगे, वो आत्मी मान जाता है, अब जब वो उसको लेकर जा रहा था, और आगे पुलिस ओफिसर पर हमला करने वा जाता है, उस ओफिसर की मौत से कॉरनर भी खबरा गया था, इसलिए अब वहाँ पर जितने भी मरीज थी, सब को गोली मार देता है, और क्लोई के भाई को कीच कर साथ ले गया था, योगे उसे एक लिवर चाहिए था, वो अब ख्लोई के भाई का लिवर निकालने वाला थ कॉरनर यहाँ पर यह कह रहा था, कि मेरे पास सब की मौत का जवाब है, पर पुलिस ओफिसर की नहीं, क्लोई भी अपने भाई के जान बचाना चाहती थी, इसलिए वो उसी कमरे में पहुँच जाती है, वो जाकर देखती है, क्लोई जब आकर अपने भाई को देखती है, जिससे उसका आदा चेहरा तूटकर बिखर गया था, अपने साथ इतना सब कुछ होता देखकर, कॉरनर पागल हो गया था, और एक बड़ा सा चाकू लेकर, क्लोई को मारने लगता है, लेकिन तब ही बाँ पर पोई आदमी आ जाता है, जिसको क्लोई और उसके भाई ने ब कॉरनर का लिवर निकाल कर दे दीती है, कॉरनर के डॉग को उन्होंने बिल्डिंग में ही बंद कर दिया था, जिसके बाद तीनों बहां से बाहर निकल जाती हैं, उस आत्मी ने इनकी अकाउंट में पैसे भी बेज़ दिये थे, क्लोई उसात्मी से कहती है, तुम्हें कॉरनर के डॉग के इलावा, उसका डॉग ही उसकी लाश को खा रहा था, प्लोई ने बहादरी दिखा कर अपने भाई को बचा लिया था, पर दोस्को ना बचा पाई, और इसी के साथ इस मूवी की कहानी यही पर खत्म है,